नमस्कार दोस्तों, Civil Gyaan में आपका स्वागत है। आज हम लोग stone pitching का मेजरमेंट प्रैक्टिकली कैसे होगा ये हम लोग समझेंगे आज और कैलकुलेट करेंगे पूरी calculation के साथ में कि किस तरीके से हम लोग stone pitching का मेजरमेंट निकाल सकते हैं इजीली। ठीक है, तो आ, मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था stone pitching का और उसी को लेके लोगों को डाउट था कि हम लोग को प्रैक्टिकली बताइए कि किस तरीके से stone pitching का मेजरमेंट निकलेगा। तो मैंने देखा यार इस वीडियो को देखता हूँ मैंने वीडियो कैसे बनाया था, तो मैंने उस वीडियो में एक मिस्टेक find आउट की थी और आज सुबह ही मुझे एक बंदे ने भी बताया जो एक यूट्यूबर हैं, शायद वो यूट्यूबर हैं, तो उन्होंने मुझे बताया कि आपका फॉर्मूला मिस्टेक है, एक बार चेक कीजिए। और मैंने उसको पहले वैसे चेक कर लिया था और मुझे पता था वो कि ये फॉर्मूला गलत है और मैं बनाना चाह रहा था वो वीडियो कि अब मैं नए सिरे से आपको बताऊं प्रैक्टिकली, तो मुझे बताना था आप लोगों को, तो मैं फॉर्मूला करेक्ट करके भी बताऊं, तो वहाँ पे व्यूज़ भी बढ़ रहे थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि भाई उस वीडियो को डिलीट करके एक नया वीडियो बनाते हैं प्रैक्टिकली, जो एक पूरा करेक्ट वीडियो हो, क्योंकि वहाँ पे मैंने फॉर्मूला जो है वो गलत लगा दिया था। तो वो गलत क्या लगा दिया था मैंने, वहाँ पे मैंने एरिया की जगह पे वॉल्यूम का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया था। तो उसको मैं आज आपको करेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे और उसको मैं आपको पूरा सही तरीके से बताता हूँ कि किस तरीके से हमारा stone pitching का मेजरमेंट निकलेगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन के जो ऑप्शन है वो आपके सामने विजिबल है, आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है और बेल नोटिफिकेशन का आइकॉन को दबा देना है ताकि जितने भी हमारे नोटिफिकेशन हो आपको तुरंत मिल जाए वीडियो अपलोड के और आप उसको ईजिली देख सको वीडियो को नोटिफिकेशन में आते ही। ठीक है, तो अब देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से ये जो है मेजरमेंट होगा। यहाँ पे तो आप लोग देख सकते हैं, जो लोग ये बोल रहे हैं कि ये कोनिकल शेप नहीं है तो उनको मैं बताता हूँ कि ये कोनिकल शेप है। आप लोग यहाँ से कंफर्म कर सकते हैं, इन लाइंस की मदद से आप लोग कंफर्म कर सकते हैं। और वैसे भी आप लोग एक आपका एक लॉजिकल माइंड जो आप लोग घुमाएंगे लॉजिकल तरीके से तो आप लोग समझ सकते हैं कि ये एक कोनिकल शेप है, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी लाइन से एक कॉर्नर पे आके मिल रही है और ये कुछ ना कुछ तो हाइट है ही यहाँ पे, जैसा कि हम लोग stone pitching पे हम लोग साइड पे देखते ही हैं कि कुछ ना कुछ तो हाइट रहती है यहाँ पे ये, और ये सारे जो लाइन से एक ही कॉर्नर पे आके मिल रहे हैं और यहाँ पे आके इनकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा हो रही है, मतलब ये सारी लाइन्स यहाँ पे जाके मिल रही है, मतलब ये एक इंडिकेशन है कि यहाँ पे एक सर्कुलर कोन का ये कोई पार्ट है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे ये कोन तो ये पूरा बनता है, तो ये उसका एक यहाँ पे वन बाय फोर्थ पार्ट है, मतलब ये एक चौथाई हिस्सा है यहाँ पे इसका। मैं आपको बना के दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए सर्कल, जैसे कि मैं यहाँ पे पूरा सर्कल बनाता हूँ, एक परफेक्ट सर्कल तो नहीं बनेगा, तो कुछ इस तरीके से सर्कल बनता है। तो अब आप लोग अब देख सकते हैं कि एक सर्कल का जो है वन बाय फोर्थ पार्ट है यहाँ पे, और ऐसी लाइन्स अगर आप इधर भी ड्रॉ कर लें यहाँ पे, तो यहाँ पे ये कोनिकल शेप बन जाता है। कुछ हमारी जैसे कि बर्थडे बॉय की टोपी होती है जो उसकी हेड होती है बर्थडे के, बर्थडे बॉय की हेड कुछ इस तरीके से होती है ना, उसी तरीके से ये पूरा यहाँ पे एक शेप बनता है जिसका एक वन बाय फोर्थ पार्ट होता है। तो ये वन बाय फोर्थ पार्ट है, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा निकालने का, surface area निकालने का, तो उससे पहले हम लोग देखते हैं कि पूरे कोन का surface area क्या होता है। उसके हिसाब से हम लोग फॉर्मूला यहाँ पे हमारा एक बनाएंगे कि यहाँ पे फॉर्मूला क्या होगा। तो surface area एक पूरा टोटल कोन का surface area क्या होता है, वो होता है pi R square plus pi R L. अब यहाँ पे ये एल क्या है, ये एल हम लोग समझते हैं कि ये एल क्या है यहाँ पे, ठीक है। तो अब आप लोग जब यहाँ पे देखते हैं, जब हम लोग ये कोन बनाएंगे यहाँ पे, तो आप लोगों को पता चलेगा ये यहाँ पे पूरा यहाँ पे एज पे आके मिलेगा। खैर हम लोग अभी समझ रहे हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे कोन में क्या क्या चीजें होती है, ठीक है। तो कोन में एक तो होती है यहाँ पे इसकी हाइट, ठीक है, और हाइट के अलावा क्या होती है यहाँ पे इसकी रेडियस। तो ये एक तो हो गई रेडियस और हाइट, और एल क्या हो गई, ये इसकी लेंथ, ये वाली लेंथ कितनी है, इसको बोलते हैं हम लोग एल, ठीक है। इसको कैसे निकालेंगे, H square plus R square, इन दोनों का अंडर रूट करेंगे, इन दोनों को जोड़ के तो ये एल निकलेगा। मतलब हम लोगों को कुल मिला के यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम जो है वो अप्लाई करनी है और हम लोगों को एल निकालना है, ठीक है। तो ये जो पाई आर स्क्वायर हो गया, ये पाई आर स्क्वायर क्या है, ये नीचे वाले बॉटम का हमारा मतलब कोन का जो बॉटम है उसका एक surface area है, कोन के बॉटम का। तो कोन के बॉटम के surface area से हमको कुछ लेना देना नहीं है, हमको बस ऊपर वाले एरिया से लेना देना है, उसका भी हम लोगों को वन बाय फोर्थ पार्ट चाहिए। तो ये वाले से तो फॉर्मूले से हम लोगों को कुछ लेना देना है नहीं। और तो फिर हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा भाई surface area का, तो हमारा फॉर्मूला बनेगा पाई आर एल, ठीक है, ये पूरे कोन का surface area बॉटम को छोड़ के, ठीक है। और हम लोगों को चाहिए यहाँ पे वन बाय फोर्थ पार्ट, तो हम लोग इसको डिवाइडेड बाय फोर कर लेते हैं। मतलब stone pitching का जो हमारा मेजरमेंट है बस इसी पार्ट का निकालने के लिए वो आएगा यहाँ पे pi R L by four. बाकी आप इसको तो निकाल सकते हैं, ये तो पूरा एक रेक्टेंगुलर सेक्शन में बनेगा, जहां तक भी ये पिचिंग जाती है वहां तक आप लोग इसको एक रेक्टेंगुलर सेक्शन में निकाल सकते हैं, ठीक है। जहां तक आपका ये मतलब जहां पे भी आपका लगता है कि नदी का फ्लो आ सकता है वहां तक आप लोग stone pitching करते हैं जनरली। मतलब जहां पे भी हमारा स्लोप खत्म होके और जो ओरिजिनल ग्राउंड लेवल जो हमारा रोड का लेवल के हिसाब से जो ग्राउंड लेवल है वो चालू हो जाता है, नाले का लेवल खत्म होके वहां तक stone pitching होती है जनरली, तो वहां तक आप लोग कर सकते हैं stone pitching. तो वहां तक का आप लोग ये एरिया तो इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो पूरा यहाँ पे रेक्टेंगुलर एरिया है, इसलिए आप इसको निकाल सकते हैं। बस आपको ये वाला इसमें प्रॉब्लम होती है तो मैं इसी को बता रहा हूं यहाँ पे। तो इसका जो फॉर्मूला है वो होता है pi R L by four, ठीक है। अब एल क्या है ये मैंने आपको बता दिया। आप अब इन सब की calculation हम लोग यहाँ पे करते हैं, तो फिलहाल इसको आप लोग डिलीट कर लीजिए, यहाँ पे हम लोग डिलीट करते हैं अभी।
और यहाँ पे आप लोग याद रखिए कि ये हम लोगों को फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। तो अब पाई आर एल हमारा फॉर्मूला हो गया। तो हम लोग को एक तो चाहिए आर और एक चाहिए एल, और एल निकालने के लिए हम लोगों को एच की भी जरूरत पड़ेगी और आर की भी जरूरत पड़ेगी। तो हम लोग यहाँ पे एच मतलब इसकी हाइट क्या निकलेगी और इसकी रेडियस, रेडियस क्या निकलेगी, ये दोनों जान लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हाइट हम लोग देख लेते हैं कि हाइट क्या निकलेगी यहाँ पे। तो हाइट निकालने के लिए हम लोग इस वाली ड्राइंग को देखते हैं और इस वाली ड्राइंग में हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे यहाँ से लेके और यहाँ तक कुछ यहाँ पे वेंट दिया गया है जिसकी वैल्यू 4776 दी गई है और यहाँ पे 550 mm की थिकनेस है स्लैब की। तो टोटल मिला के ये जोड़ेंगे हम इसको तो कितना निकलेगा वो देखते हैं अभी। और जो हमारी पिचिंग है वो कहाँ तक हो रखी है, ये देखिए ये यहाँ तक हो रखी है, मतलब ग्राउंड लेवल का जो, जो हमारा ग्राउंड लेवल है वहां से पिचिंग चालू होती है जनरली, तो वहां तक ये हो रखी है। तो यहाँ ग्राउंड लेवल से ये 300 mm नीचे इन्वर्ट लेवल होता है हमेशा, ये ध्यान रखिए। तो यहाँ से हम लोग को 300 mm माइनस करना है एक तो, मतलब ये वाली हाइट हम लोग को लाने के लिए 4776 में से 300 mm माइनस करना है। तो 4776 माइनस 300 mm हम लोगों ने कर लिया, तो ये 4476 आया और प्लस इसमें 550 mm जो हमारी स्लैब की थिकनेस है वो जोड़ते हैं तो 5.026 यहाँ पे इसका हाइट निकल के आएगा यहाँ पे कि इतने हाइट पे हम लोगों को हमारा फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो यहाँ पे h क्या निकल के आई, h लिख लेते हैं यहाँ पे, h I निकल के यहाँ पे 5.026 मीटर, ठीक है, ये h निकल के आती है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोगों को निकालना है रेडियस, तो रेडियस कैसे निकालेंगे, रेडियस के लिए भी हम लोग देख लेते हैं। आपको ड्राइंग में छानबीन तो करनी ही पड़ेगी किसी न किसी तरीके से। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे रेडियस निकालने के लिए हम लोगों को कुछ यहाँ पे फंडा अप्लाई करना पड़ेगा। तो रेडियस आप लोग कैसे निकालेंगे, आप लोग देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। तो रेडियस वैसे तो मैंने यहाँ पे टो वाल के लेंथ का जो वीडियो बनाया है उसमें मैंने आपको बता दिया, अगर आपको टो टो वाल का अगर आपको लेंथ कैसे निकालना है वो आपको वीडियो जानना है तो आप लोग ऊपर जाके लिंक यहाँ पे कॉर्नर में जो लिंक आ रहा है उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ यहाँ पे, तो ये हम लोगों को ये वाली रेडियस चाहिए, लेकिन यहाँ पे हम लोगों को ये वाली सारी जो है डायमेंशंस दे रखी है यहाँ पे, तो इनकी मदद से हम लोग रेडियस कैसे निकालेंगे। अब ये तो हो गई हमारी एच, अब हम लोग को चाहिए रेडियस, तो फिर हमारा काम हो जाएगा। तो रेडियस निकालने के लिए हम लोग को अब यहाँ पे देख सकते हैं आपकी यहाँ से कुछ डायमेंशन जो है रिटर्निंग वाल से यहाँ पे 500 mm आगे से यहाँ पे पिचिंग चालू हो रखी है। अगर ये 500 mm नहीं दिया हुआ होता तो हम लोग यहाँ से हमारी पिचिंग चालू करते और जहाँ पे हमारी हाइट हो रही है वहाँ पे खत्म करते हम लोग। तो अभी फिलहाल यहाँ पे ये ऐसी डायमेंशन दे रखी है तो हम लोग इसको लेते हैं। तो एक तो 500 mm हमको इधर से कम करना है रिटर्निंग वाल में से, और यहाँ पे 450 mm जोड़ना है, और उसके अलावा हम लोगों को क्या डिडक्शन करना है वो हम लोग देखते हैं। अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो टो वाल की जो विड्थ है ये 350 और ये वाली जो है, ये वाली जो फेस है वो हमारी जो वाल का इनर फेस है, जो हमारा box culvert या कोई भी ब्रिज है उसका जो इनर फेस है इनर जो फेस है उससे ये पूरा चलेगा और उससे 350 mm हमारा अंदर से यहाँ पे पिचिंग चालू होगा। तो हम लोगों को 350 mm भी माइनस करना है यहाँ से, ठीक है। तो इतनी चीजें हम लोग को माइनस करनी है, ठीक है। तो अब ये सारी चीजें हम लोग को पता चल गई, तो ये सारी चीजें हम लोग को माइनस करनी है। तो इन सब की हम लोग अब कैलकुलेशन करते हैं यहाँ पे और इसको निकालते हैं, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे 4.069 हो गई, 4.069 हो गई, और उसमें से हम लोगों को 500 mm माइनस करना है और प्लस उसमें 450 mm जोड़ना है, ठीक है। और उसमें से कितना 350 mm माइनस करना है, जो कि हमारी टो वाल की विड्थ है, तो वहां वहां तक हमारी रेडियस निकल के आ जाएगी। तो ये आता है 3.669 यहाँ पे आती है इसकी वैल्यू। तो 3.669 हमारी आर जो है वो हो गई 3.669, तो 3.669 मीटर यहाँ पे हमारी रेडियस हो गई। और इससे हम लोग एल कैसे निकालेंगे, एल निकालने के लिए हमको इसका इस अंडर रूट एल मतलब H square plus R square हम लोगों को करना है। तो हम लोग इससे निकालते हैं कि एल हमारा निकल के क्या आएगा यहाँ पे। तो एल निकालने के लिए हम लोगों को 5.026 का स्क्वायर प्लस 3.669 का स्क्वायर, यह आंसर आता है हमारा 38.722, ठीक है। और इसको हम लोग कर लेते हैं, इसका हम लोग अंडर रूट कर लेते हैं, तो 6.223 यहाँ पे इसकी लेंथ आती है। तो 6.223 हम लोग लिख लेते हैं, 6.223। तो हम लोगों ने अब सारी चीजें निकाल ली। अब हम लोगों को हमारी फॉर्मूले में इन सब चीजों को पुटअप करना है और हम लोगों को इसका कैलकुलेशन निकाल लेना है, ठीक है। तो ये हम लोग कैसे निकालेंगे, तो अब यहाँ पे हम लोगों को फॉर्मूला हमारा वापस से अप्लाई करना है पाई आर एल बाई फोर। तो पाई आर एल बाई फोर में हम लोगों को सारी वैल्यूज लिखनी है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पाई इंटू आर क्या हो गया, आर हो गया three point six six nine six six nine और फिर मल्टीप्लाइड बाय six point two two three two two three, ठीक है। इसको हम लोग डिवाइडेड बाय फोर कर लेते हैं। तो क्या वैल्यू निकल के आती है हम लोग कैलकुलेट करते हैं इसको। तो यहाँ पे जो वैल्यूज निकल के आएगी तो 17.932 करके हमारी वैल्यू आती है 17.932। तो 17.932 मीटर स्क्वायर हमारा surface area निकल के आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से हम लोग surface area निकालते हैं, मतलब stone pitching की क्वांटिटी निकालते हैं हम लोग कि stone pitching की क्वांटिटी मतलब इसका stone pitching का मेजरमेंट किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं वो हम लोग निकाल सकते हैं इजीली। बहुत इजी निकालना, बस आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना है। फॉर्मूला अगर आप लोगों को ध्यान में होगा तो आप लोग इजीली निकाल सकते हैं, इसको इजीली निकाल सकते हैं। जो भी एंगल बने आप लोगों का वो एंगल कैलकुलेट कीजिए। वैसे 90 डिग्री रहता है हमेशा एंगल, और उसके हिसाब से आप लोग कैलकुलेशन करके और ये वैल्यू निकाल सकते हैं। या आप लोग इसको एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला यूज कर सकते हैं निकालने के लिए। पाई आर एल बाई फोर एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला हो गया यहाँ पे surface area का, ठीक है, पाई आर एल यहाँ पे, और एल क्या है आर क्या है, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। तो ये इसको अप्लाई कीजिए और इससे आप लोग निकाल सकते हैं stone pitching का मेजरमेंट, और बाकी का जो भी आपका जो रेक्टेंगुलर stone pitching है उसको भी आप लोग इजीली निकाल सकते हैं। उन दोनों को जो आप लोग जोड़ेंगे तो फिर आपकी टोटल stone pitching का मेजरमेंट कितना है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये था stone pitching का मेजरमेंट निकालने का तरीका, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा वीडियो। समझ में आ गया हो तो लाइक जरूर कर दीजिए वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नया लेके, तब तक के लिए नमस्कार।